नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ कीर्ति और मेरे चैनल aaochalein पे आप सभी का स्वागत है। तो आज हम जानते हैं मूली खाने के फ़ायदे। मूली में भरा होता है protein, fibre, vitamin A, B, C और साथ ही साथ होता है calcium, phosphorus, magnesium, iron, chlorine, manganese, potassium जैसे पोषक तत्वों से भरपूर। ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये केवल हेल्थ को ही अच्छा नहीं रखती है, बल्कि बहुत सारी बीमारियों से हमारे शरीर की भी रक्षा करती है। तो जानते हैं आज मूली खाने के फ़ायदे। तो इसे खाने का पहला फ़ायदा है कि इसे खाने से किडनी स्टोन से बचाव होता है। इसका रस पीजिए या इसे खाइए सेंधा नमक डालकर। इससे आपकी किडनी हेल्दी होती है और जो इसमें होने वाले छोटे-छोटे से स्टोन होते हैं वो निकल जाते हैं और शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद होती है। इसका दूसरा फ़ायदा है कि ये हमारे हृदय के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। कोलेस्ट्रॉल को कम करती है और हाई बीपी को कंट्रोल करती है। दिल की बीमारियों से बचाव करती है। साथ ही साथ हार्ट अटैक का खतरा भी कम होता है क्योंकि इसमें पोटेशियम बहुत अच्छी मात्रा में होता है। तो देखिए ये मूली हमारे हृदय के लिए कितनी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इसे रेगुलर के लिए अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए। तो जानते हैं इसे खाने का तीसरा फ़ायदा। diabetes के मरीज़ों के लिए भी ये बहुत फ़ायदेमंद है क्योंकि मूली को खाने से ब्लड शुगर की मात्रा कम हो जाती है, तो बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसको खाने का चौथा फ़ायदा ये है कि ये वज़न कम करने में भी हेल्प करती है। अब जानते हैं इसका पांचवा फ़ायदा। ये हमारे लीवर के लिए भी बहुत लाभकारी है। इसे खाने से लीवर हमारा हेल्दी रहता है। इसका छठवां फ़ायदा है कि ये कैंसर का खतरा कम करती है। सातवां फ़ायदा है इसका कि ये कब्ज को दूर करती है और पेट के लिए बेहद लाभकारी है। पाचन तंत्र को हेल्दी रखती है और फाइबर से भरपूर है। भूख को बढ़ाती है और साथ ही साथ गैस की प्रॉब्लम भी दूर होती है। एसिडिटी भी दूर होती है। तो इसे सलाद के रूप में खाइए या इसका जूस पीजिए, किसी भी रूप में लीजिए, ये आपके शरीर में जाना चाहिए। अगला फ़ायदा है यानी कि आठवां फ़ायदा है कि इसे खाने से यूरिन प्रॉब्लम दूर होती है। इसका नौवां फ़ायदा है कि इसे खाने से आपके जॉइंट्स पेन, सूजन, इनमें राहत मिलती है और साथ ही साथ आपकी बोन्स भी हेल्दी और स्ट्रांग रहती है क्योंकि इसमें कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है।
इसका दसवां फ़ायदा है कि ये हमारे शरीर की प्रतिरोधक क्षमता को बहुत अच्छी करती है, उसे बढ़ाती है और साथ ही साथ सर्दी खांसी से हमारा बचाव करती है। इसे खाने से आपकी थकान दूर होती है और इन्फेक्शन से भी बचाव होता है। तो आज हमने जाने मूली खाने के इतने सारे फ़ायदे। तो ध्यान ये भी रखना पड़ेगा थोड़ा सा, क्या सावधानी, जिनका ब्लड शुगर लेवल कम रहता है वो मूली का सेवन ना करें या डॉक्टर की सलाह पर करें। और साथ ही साथ खाली पेट मूली का सेवन मत कीजिए और मूली को खाने के लिए आप दिन में ही खाइए इसे। मूली को आप सलाद के रूप में खा सकते हैं, सब्ज़ी के रूप में खा सकते हैं या इसका जूस भी पी सकते हैं। तो मूली को कीजिए अपनी डाइट में शामिल और इसी तरह के अच्छे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल पर ज़रूर विज़िट करें। और अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर करने के साथ साथ सब्सक्राइब भी कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं जानकारी से भरे अगले वीडियो में। धन्यवाद।